नमस्ते बच्चों, आज हम सातवीं कक्षा का पहला पाठ देखेंगे। पाठ है एक कविता। कविता का नाम है हम पंछी उन्मुक्त गगन के, और इसके कवि हैं श्री शिव मंगल सिंह सुमन। और इसमें, इस कविता में कवि पंछी के स्वतंत्रता के बारे में बोलते हैं कि पंछी हमेशा स्वतंत्रता पसंद करती है और उसे गुलामी बिल्कुल नहीं चाहिए। तो इसी पर ये कविता आधारित है। तो पहली पंक्ति देखते हैं। हम पंछी उन्मुक्त गगन के, पिंजर बंद न गा पाएंगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। इसमें कवि कहते हैं कि हम जो पंछी हैं वो खुले आसमान में उड़ना चाहते हैं। उन्मुक्त गगन बोले तो खुले आसमान। तो हम इस तरह के पंछी हैं जो खुले आसमान में उड़ना पसंद करते हैं और हमें पिंजर बंद न गा पाएंगे। बोले तो हाँ, वो कैसे नहीं गा पाएंगे अगर उन्हें पिंजरे में बंद कर दिया तो। पिंजर बंद बोले तो पिंजरे में बंद। तो वो बोलते हैं कि अगर आप हमें पिंजरे में बंद कर दोगे तो हम गा नहीं पाएंगे। अगली आ, अगली पंक्ति में बोला है कि कनक तीलियों से टकराकर, कनक बोले तो सोना, तीलियां बोले तो सलाखें। तो पिंजरे की सलाखें जो है वो सोने के पिंजरों की सलाखों से उनके जो पंख है वो टकरा टकरा कर पुलकित पंख, पुलकित बोले तो खुशी भरे, जब वो उड़ान भरते हैं तो उनमें खुशी होती है, तो वो जो खुशी भरे उड़ान भरने में पंख जो फैलाते हैं वो उस सलाखों में, वो पिंजरों की सलाखों में टकरा टकरा कर टूट जाते हैं। तो इसमें पंछी अपनी व्यथा बताते हैं कि हमें खुले गगन में छोड़ दो और हम अगर आप पिंजरे में बंद करोगे तो गा नहीं पाएंगे और उस पिंजरों के सलाखों से हमारे पंख जो है वो टूट जाएंगे। तो इसमें जो कठिन शब्दार्थ है मैं बताती हूँ। उन्मुक्त बोले तो उन्मुक्त गगन बोले तो खुला आसमान, पिंजर बंद बोले तो पिंजरे में बंद, कनक बोले तो सोना, तीलियां बोले तो सलाखें, पुलकित बोले तो खुशी भरे। अगली पंक्ति, हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से। तो इस पंक्ति में पंछी बताते हैं कि हम बहता हुआ पानी पीने वाले पंछी हैं, जैसे नदी का पानी पीने वाले पंछी हैं, और हमें भूखे प्यासे ही हम मर जाएंगे, भले ही आ, हमें आप कनक कटोरी की मैदा से बोलो तो अगर आप कटोरी में, सोने की कटोरी में हमें मैदा दो, वो खाने के बदले हम भूखे प्यासे ही मर जाएं, क्योंकि पंछी को क्या चाहिए? बहता जल पीना पसंद है। और कटुक निबोरी बोलो तो नीम का फल, नीम का फल कैसे होता है? कड़वा होता है। तो जो आप मैदा देते हो उससे तो भला है कड़वा फल, नीम का कड़वा फल ही हमें भाएगा। तो इस तरह पंछी अपनी व्यथा बताता है कि हमें आपके कटोरी के पानी और मैदे से कोई लेना देना नहीं है, हमें क्या चाहिए? हमें बहता जल चाहिए, और भले ही हमें कड़वा फल मिले लेकिन हमें खुले आसमान में छोड़ दो। अगली पंक्ति, स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। तो इसमें स्वर्ण श्रृंखला बोलो तो पिंजरे को बताया है। तो पिंजरे में रहने के कारण पंछी जो है अपनी सारी गति, गति बोलो तो स्पीड, उड़ान बोलो तो उड़ने की क्षमता, वो सब भूल गई है। पंछी उड़ भूल गई है कि वो उड़ भी सकती है, तेजी से उड़ भी सकती है। और वो बोलती है कि बस अभी मैं सपनों में ही देख रही हूँ। क्या देख रही हूँ? तरु की फुनगी बोले तो पेड़ की शाखाओं पर झूला झूलते हुए, वो एक जमाने में जब वन में खुले आसमान में उड़ती थी तो थक कर आकर पेड़ की शाखा में झूला झूलती थी, तो वो सब आप अभी वो सपने में ही देख रही है। तो इसमें आप तरु बोला तो पेड़, फुनगी बोला तो शाखा, सपना बोलो तो सपना देखना आपको पता है, ड्रीम, गति बोला तो स्पीड, उड़ान बोला तो उड़ना, और स्वर्ण श्रृंखला बोलो तो स्वर्ण बोला तो सोना, श्रृंखला बोलो तो चेन, ओके, बंधन बोलो तो किसी को बांध के रखना। अगली पंक्ति, ऐसे थे अरमान के उड़ते नीले गगन की सीमा पाने, लाल किरण सी चोच खोल चुगते तारक अनार के दाने। तो इसमें पंछी अपनी अरमान, अपनी इच्छा बताती है कि उसे इतना उड़ना था कि वो गगन की सीमा तक पहुंचे, उतना उसे उड़ना था। और वो भी कहना कि उसे वो भी एक अरमान था कि उसकी चोंच जो है, उसकी लाल चोंच में जब आसमान में तारे हैं तो वो तारे जैसे अनार के दाने चुगती है, वैसे वो अनार के दाने जैसे उस तारे को चुगे। तो इसमें वो आ, सोचती है कि इतनी उड़ान भरे और तारों को अनार के दाने जैसे अपने लाल चोंच से वो चुगना चाहती है। तो इसमें पंछी के अरमानों के बारे में बताया है। तो इसमें कठिन शब्दार्थ आप लिख सकते हो। अरमान बोले तो इच्छा, सीमा बोले तो बॉर्डर, तारक अनार, अनार बोले तो पता है पोमोग्रेनेट, तारे को ही तारक बोला, तो तारे जैसे अनार के दाने जो है वो चुगेगी। अब अगली पंक्ति जाते हैं। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, या तो क्षितिज मिलान बन जाता या तंती सांसों की डोरी। तो इसमें जो पंछी है वो फिर से अपनी इच्छा प्रकट करती है कि मुझे इतना उड़ना है कि मैं क्षितिज के साथ होड़ा होड़ी करना चाहती हूँ। क्षितिज बोले तो क्या, जहाँ आसमान और धरती मिलता है तो उस जगह को बोलते हैं क्षितिज, उसे इंग्लिश में बोलते हैं होराइजन। तो उस जगह तक वो उड़ना चाहती है। और होड़ा होड़ी बोले तो रेस, तो उससे रेस लगाना चाहती है वो, किससे, आसमान से। तो इतना उड़ेगी इतना उड़ेगी, या तो वो क्षितिज तक, उस होराइजन तक पहुंचेगी, या तंती सांसों की डोरी बोले तो या तो उसकी सांसें रुक जाएगी या वहां तक वो पहुंच जाएगी। तो इसमें उसकी दिली इच्छा के बारे में पंछी बताती है। तो इसमें कठिन शब्दार्थ आप लिख सकते हो। क्षितिज बोला तो जमीन और आसमान मिलने की जगह, होराइजन। होड़ा होड़ी बोला तो रेस। तंती सांसों की डोरी बोला तो सांसें रुक जाना। आखिरी पंक्ति, नीड न दो, नीड न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन्न भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। इस पंक्ति में पक्षी विनती करती है कि चाहे आप, आप हमारा पिंजरा ले ले, हमारा जो सोने का ए, सोने की कटोरी में आपने मैदा और पानी दिया है वो भी ले ले, हमें कोई आश्रय न दे, हमसे सारे आश्रय की चीजें ले ले, आश्रय बोलो तो शेल्टर की चीजें ले ले, लेकिन भगवान ने अगर हमें पंख दिए हैं उड़ने के लिए तो उसे उस उड़ने में बाधा तो ना डाले। तो इसमें पंछी हमसे विनती करती है कि नैसर्गिक गुण क्या है एक पक्षी का, उड़ने का। अगर उस उड़ने को ही हम उस उड़ने में ही रुकावट डालें तो पंछी कैसे सोचेगी, यही सोचेगी ना कि भगवान ने मुझे पंख किस लिए दिए हैं। तो इसलिए वो हमसे विनती करती है कि भगवान ने मुझे जो पंख दिए हैं तो कृपया मुझे उड़ने में विघ्न न डालो, मेरे उड़ने में विघ्न न डालो और मुझे स्वतंत्रता से उड़ने दो। तो इससे पंछी की स्वतंत्र होने की भावना और गुलामी के प्रति उसके मन में जो दुख की भावना है वो हमें इस कविता में दिखाई देती। तो आशा करती हूँ सभी को ये कविता समझ में आई होगी। अगर कोई भी शंका हो तो आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा, जरूर मैं उसका उत्तर दूंगी। धन्यवाद।